हेलो गाइस, हम बात करने वाले हैं HFCL के बारे में। इस कंपनी को एक बहुत ही बड़ा ORDER मिला है RELIANCE की तरफ से और ये जो यहाँ पर ORDER है कंपनी की यहाँ पर बैलेंस शीट को और ज़्यादा इंप्रूव करने में मदद करेगा। और इस ORDER के अंदर कंपनी को क्या काम करना है और इस कंपनी के अंदर क्या करना चाहिए, कहाँ पर खरीदारी और बिकवाली करने के लेवल्स है, वो सारी चीज़ों के बारे में डिस्कशन करेंगे। तो वीडियो को ज़रूर से एंड तक देखते रहना। सबसे पहले यहाँ पर हम बात करें इस कंपनी के अंदर HFCL की बात करें तो कंपनी को यहाँ पर से 39 करोड़ रुपए का ORDER मिलता हुआ नजर आ रहा है RELIANCE प्रोजेक्ट्स इस कंपनी की तरफ से। और ये जो यहाँ पर से ORDER है वो किस लिए है वो आप लोगों को बताता हूँ। सबसे पहले है RELIANCE प्रोजेक्ट, ये कंपनी यहाँ पर से RELIANCE इंडस्ट्रीज़ के अंडर में आती है, जिसका यहाँ पर पूरा नाम है RELIANCE projects and property management services. Company यहाँ पर से कंपनी को ये ORDER क्यों दिया गया है, to providing service to roll out the long distance fibre network by HFCL। जो यहाँ पर से HFCL के द्वारा जो लॉन्ग लॉन्ग डिस्टेंस यहाँ पर जो फाइबर केबल्स का बिछाने का कामकाज होता है, फाइबर नेटवर्क को यहाँ पर पहुँचाने का कामकाज होता है, वो यहाँ पर से कंपनी को करना है। आप लोगों को बता दूँ कंपनी यहाँ पर से RELIANCE का प्लान है कि यार 2023 के दिसंबर महीने तक वो यहाँ पर से पूरे इंडिया के अंदर अपने बिजनेस को एक्सपांड कर लेगी, पूरी इंडिया में यहाँ पर फाइव जी रोल आउट चालू कर देगी। तो ये टारगेट के साथ इतने ज़्यादा एग्रेशन के साथ अभी यहाँ पर से ये HFCL जैसी और भी बहुत सारी कंपनी को, कंपनी को ऐसे ऑर्डर्स दिए जा रहे हैं। ठीक है, अभी यहाँ पर से करना क्या चाहिए, देखो RELIANCE यहाँ पर से ये कंपनी के अंदर RELIANCE इंडस्ट्रीज़ के अंदर इन्वेस्टेड हो तो सबसे ज़्यादा फ़ायदा उसी कंपनी को मिलने वाला है। बाकी आप लोग जो HFCL के अंदर इन्वेस्टेड हो तो यहाँ पर आप लोगों को मैं कुछ लेवल्स में दिखा देता हूँ जहाँ पर इस कंपनी के अंदर अच्छे खरीदारी और बिकवाली करने के मौके देखने को मिल रहे हैं। कंपनी के शेयर में रिसेंटली एक बहुत ही अच्छा हाई लगाने के बाद 83 रुपीज़ का हाई लगाने के बाद कंपनी के शेयर ने यहाँ पर वापस गिरावट आना स्टार्ट हो चुकी है। अभी यहाँ पर से कंपनी का शेयर सिक्सटी नाइन रुपीज़ की प्राइस के ऊपर फिर से आता हुआ देखने को मिलेगा। तो जो आप लोग इस कंपनी के शेयर में खरीदारी करना चाहते हो तो सिक्सटी नाइन रुपीज़ का लेवल यहाँ पर एक अच्छा सपोर्ट का काम कर सकता है, या हो सकता है आने वाले समय में यही लेवल्स जो यहाँ पर भी करंट लेवल है वहाँ पर ही कंपनी का शेयर सपोर्ट बनाता हुआ कप एंड हैंडल पैटर्न बनाता हुआ कंपनी का शेयर ब्रेकआउट दे दें। तो यार आप लोगों को यहाँ पर से इस कंपनी के अंदर खरीदारी करना चाहते हो तो ब्रेकआउट के बाद खरीदारी करना, या यहाँ पर से कंपनी का शेयर सिक्सटी नाइन रुपीज़ के ऊपर आता है कंपनी का शेयर तो वहाँ पर खरीदारी करके चल सकते हो। उससे भी नीचे जाता है कंपनी का शेयर तो यार फिफ्टी एट रुपीज़ का एक बहुत ही अच्छा सपोर्ट जोन देखने को मिल रहा है, वहाँ पर भी खरीदारी करने के अच्छे मौके देखने को मिल जाता है। ठीक है, अभी यहाँ पर बात कर लेते हैं ऊपर की तरफ सेलिंग जोन कहाँ पर है। तो यार आप लोग जो इस कंपनी के अंदर ऑलरेडी नीचे के लेवल से इन्वेस्टेड हो और बेचना चाहते हो इस कंपनी के शेयर को तो यार एटी थ्री रुपीज़ का लेवल और नाइन्टी थ्री रुपीज़ का लेवल अच्छा सेलिंग जोन बन सकता है। बाकी HFCL ये company high risk high reward वाली कंपनी है, जो आप लोग यहाँ पर अपना रिस्की इन्वेस्टमेंट यहाँ पर करना चाहते हो तो इस कंपनी के अंदर इन्वेस्टमेंट को कंटिन्यू कर सकते हो। कंपनी बढ़िया है, कंपनी के ऊपर एज सच कोई बहुत ही बड़ा कोई प्रॉब्लम नहीं देखने को मिल रहा है। तो बस आज के लिए इतना ही। वीडियो पसंद आए तो लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। गुड बाय ऑफ गुड बाय, फिर मिलता है नेक्स्ट वीडियो में। Good bye.